मैं, मैं और मैं की भावना ही अहंकार है। जब मनुष्य को पद, प्रतिष्ठा, ज्ञान प्राप्त हो जाता है और किसी भी क्षेत्र में उपलब्धि प्राप्त कर लेता है, तो उसके मानस पटल में स्वयं ही अहंकार आ जाता है। वो अपने आप को सर्वोत्तम, सर्वोज्ञ, सर्वोपरि मानने लगता है और सब लोग उसके सामने तुच्छ हैं। ऐसा व्यक्ति अपने अहंकार एवं दूसरों की अस्वीकृति के कारण योग्य व्यक्तियों से दूर चला जाता है। ये उसकी ग्रोथ में सबसे बड़ी बाधा है। वो एक एकाकी जीवन जीने में मजबूर हो जाता है। मैं तो ये कहूंगी कि अहंकार एक बीमारी है, मनोरोग है। अहम के दलदल में धसा व्यक्ति हर समय असंतुष्ट, अशांत और तनाव में रहता है। ऐसा व्यक्ति जो अहंकार से पोषित हो, वो और मनुष्यों के सद्गुण ग्रहण करने में भी वंचित हो जाता है। इस तरह से वो नैतिक और आध्यात्मिक विकास की ओर नहीं बढ़ पाता। ऐसा व्यक्ति की दुनिया स्वयं से शुरू होती है और स्वयं पे खत्म हो जाती है। ये जो मिथ्या आवरण है अहंकार का, ये उसको नवीन ज्ञान और उन्नति और क्रिएटिव होने से रोकता है। अहंकार लोगों को भ्रमित करता है, पर उसको पता होना चाहिए कि ब्रह्मांड में वो व्यक्ति एक शून्य से भी कम है। अहंकार से विवेक की शक्ति खत्म हो जाती है और मनुष्य अधोगति को प्राप्त होता है। तो अहंकार से बचिए।